दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं चिकित्सा विभाग भर्तियों को लेकर के और बहुत बड़ा अपडेट है। एसीएस मैडम की आज मीटिंग थी और उस मीटिंग के बाद एसीएस मैम का बड़ा संवेदनशील फैसला भर्तियों की समीक्षा बैठक के दौरान आया है। पूरा अपडेट क्या है बता देते हैं आप सभी को आसान भाषा में। और अंतिम तिथि आगे बढ़ेगी, ये भी लगभग तय हो चुका है। तो पूरी दोनों ही बातों पर चर्चा करने वाले। सबसे पहले खबर को देख लीजिए आप लोग क्या कुछ है। फर्स्ट इंडिया न्यूज़ की जानकारी, बेरोजगारों के प्रति सुब्रा सिंह की संवेदनशीलता। तो ये बहुत कम देखा जाता है कि इस तरीके से संवेदनशील कोई होता है। तो यहाँ पर जो मैम हैं सुब्रा सिंह, एसीएस चिकित्सा विभाग के अतिरिक्त मुख्य सचिव हैं, उनके द्वारा एक संवेदनशीलता दिखाई गई है। भर्तियों में अनुभव प्रमाण पत्र को लेकर के जो दिक्कतें आ रही उन्हीं को लेकर के यहाँ इन्होंने विभाग को निर्देशित किया है। और ये पूरा अपडेट है साथियों। बात चिकित्सा विभाग में चल रही भर्तियों से जुड़ी भर्ती में अनुभव प्रमाण पत्र को लेकर आ रही कई तरह की दिक्कतें, ऐसे में एसीएस मेडिकल सुब्रा सिंह ने सभी अधिकारियों को निर्देश दिए गए हैं। अनुभवी चिकित्सा कर्मियों को समय पर अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने का निर्देश दिए हैं। तो आप लोग देख सकते हैं समय पर अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने के निर्देश यहाँ पर एसीएस मैम ने अधिकारियों को दिए हैं। जिन चिकित्सा कर्मियों ने दी है विभिन्न जगहों पर अपनी सेवा, उन्हें समय पर अनुभव प्रमाण पत्र जारी करने के निर्देश, न्यायालय में विचाराधीन आदेश पारित प्रकरण को लेकर के भी निर्देश। यानी कि सुब्रा मैम ने कहा है कि अनुभव प्रमाण पत्र समय पर जारी किए जाएं और जो कोर्ट कचहरी से जो ऑर्डर लेके आ रहे हैं या कोर्ट कचहरी में जो भी आदेश आए हैं उनको भी पालना करें अधिकारी, ऐसा इन्होंने कहा है। ठीक है, तो ये एसीएस मैम की तरफ से कहा गया है। दूसरी बात दोस्तों कर लेते हैं लास्ट डेट की। देखिए दोस्तों, लास्ट डेट को लेकर जो जानकारी मिली है उसको लेकर के अपडेट है कि छः से सात दिन जो है ये डेट को एक्सटेंड किया जा सकता है। हालांकि ऑफिशियल अभी सूचना नहीं है ऐसी, लेकिन जहां तक है सूत्रों के हवाले से जो जानकारी मिली है वो यही है कि सात दिन और डेट को बढ़ाया जाएगा। लेकिन मेरा आपसे ओवरऑल ये कहना है कि भाई घोड़े बेचकर मत सो जाना कि भाई अब तो सात दिन बढ़ जाएगी, अब तो अगले तीन दिन बाद भर लेंगे। जितना जल्दी कोशिश करें भरने की कोशिश करें। दो दिन बचे हैं आज और कल, ठीक है, ये तो चार तारीख तक जो डेट थी उसके बचे हैं। आगे बढ़ेगी तो ये नहीं सोचना कि यार अब तो ग्यारह बारह तारीख या दस तारीख तक भरे जाएंगे, आराम से भर लेंगे। कोशिश ये करें इन दो दिनों में मुझे लगता है कि सबसे ज़्यादा फॉर्म भरे जाने चाहिए। ठीक है, ये नहीं है कि भाई नहीं भरेंगे, सात दिन बढ़ गए फिर और बढ़ा देंगे। तुम्हारे लिए इस बार बैठे नहीं रहेगा कोई भी। और ये सात दिन समझ लो लास्ट डेट जो बढ़ेगी ये सात दिन ही पर्याप्त होंगे, उसके बाद नहीं आएगी। फॉर्म भरने में दिक्कत ना करें। जो पुरानी जो फीस है उसको लेकर के भी ना बैठे रहें कि भाई पाँच दिन हो गए पुरानी फ़ीस का ओटीपी तो नहीं आ रहा, ये नहीं हो रहा, तो नहीं आ रहा तो मारो गोली उसे और नई फ़ीस दे दो, ढाई सौ, तीन सौ, चार सौ रुपये में कोई गाँव से बाहर नहीं होने जा रहा, ठीक है। तो पुरानी फ़ीस को लेकर के ये ना सोचे कि ना पुरानी फ़ीस का ओटीपी आएगा जब भी मैं तो भरूंगा या भरूंगी, इस चीज़ों को भी छोड़ना चाहिए। और रही बात अपने डॉक्यूमेंट वगैरह की, अब सबने बनवा लिए होंगे और नहीं बनवाए होंगे तो भाई उनसे लापरवाह बेपरवाह कोई नहीं होगा, ठीक है। जो इतना कुछ समझाने के बाद भी, इतना कुछ बताने के बाद भी नहीं कर पा रहा अपनी चीज़ें, ठीक है। आप लोगों में दिक्कत ये है कि आप लोग समय पर देखते नहीं हैं, एक चीज़ को पचास बार वेरीफाई करते हो, जाति प्रमाण पत्र चल जाएगा कि नहीं सर जी इतने पुराना था, अबे भाई बता चुके हैं, हर चीज़ को देखा करो आप लोग, ठीक है। O B C, M B C, E W S एक साल से ज़्यादा पुराना जाति एफिडेविट के साथ चलेगा। किसके साथ चलेगा? एफिडेविट के साथ चलेगा। किसी का तीन साल से ज़्यादा पुराना है जनरल में, ओबीसी में, ईडब्ल्यूएस में, वो नहीं चलेगा, उसको बदलवा लीजिए, ठीक है। आयकर आपको नहीं बनवाना, आयकर से क्या होगा, सौ रुपये फीस का दिक्कत आ रहा बस। आयकर दोगे तो सौ रुपये कम लगेंगे, यानी कि ढाई सौ रुपये लगेंगे O B C, M B C, E W S के। एस सी एस टी को आयकर बनवाना ही नहीं है, और मैं तो कहता हूँ कोई भी आयकर ना बनवाए भाई, ढाई सौ रुपये की जगह साढ़े तीन सौ दे दीजिए और काम ख़त्म कीजिए। सौ रुपये बचाओगे फीस के, सौ रुपये ही तुम्हारे उसमें लग जाने हैं आयकर बनवाने में। इन चीज़ों को समझा करें। किसी के यहाँ पर विवाह प्रमाण पत्र को लेकर दिक्कतें हैं कि भाई विवाह प्रमाण पत्र में समस्या है, जैसा तुम्हें लगे वैसा उचित आप लोग करिए, लेकिन फॉर्म तो भरिए। ये लास्ट डेट बढ़ेगी, मतलब छः से सात दिन बढ़ेंगे, हालांकि आधिकारिक जानकारी नहीं है, मैं दावा भी नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, लेकिन आपको इन दो दिनों के अंदर जो है फॉर्म भरने की फुल कोशिश करनी चाहिए। और सबको एक्सपीरियंस मिल गया होगा, नहीं मिला तो भागा दौड़ी करके ले लीजिए अपना, ठीक है। कोशिश करिए कि मिलेगा। और अब आज ए सी एस मैम ने कहा है तो निश्चित तौर पर थोड़ी सी और तेज़ी आने वाली है और निश्चित तौर पर ये सही फैसला यहाँ पे किया गया है शुभ्रा मैम के द्वारा कि इन्होंने कम से कम अधिकारियों को आदेशित किया है। तो ये जानकारी है, आप लोग किसी औरों से पूछते रहेंगे तूने क्या किया, मैंने क्या किया, वो क्या किया, तो आप ही का टाइम वेस्ट होगा, ठीक है। RNS Education News ऐसे खबरें लेके आता रहेगा तुम्हारे लिए। और बस भाई करना तुम्हें ही है, फॉर्म जल्द से जल्द भरना है, ठीक है। मेरी बातें बुरी लग सकती हैं कि यार कितना ज़्यादा तुम बताते रहते हो, इतना ज़्यादा क्यों बोलते हो, इसलिए बोलता हूँ कि आप लोगों की दिक्कतें कम हो, आप लोगों को दिमाग में लगें चीज़ें कि यार हाँ ये सही कह रहे हैं, ठीक है, बैठा नहीं रहे। विशेषकर A N M L T R T सुन लो मेरी बात, ठीक है भाई, अब से ही भर दो, फ्रेशर हो भर दो, बोनस वाले हो तो लगो पीछे, बनवाओ अपना बोनस, डॉक्यूमेंट वगैरह पूरे करो, उनको दो और उनको बैठ जाओ धरने दे करके सामने, जल्द से जल्द जारी करो, ठीक है। तो जितना अब देखिए, जिनकी 10-12 तारीख तक ये फॉर्म नर्सिंग ऑफिसर Pharmacist के भरेंगे, उस हिसाब से लिस्ट भी आनी है वेरिफिकेशन की, ठीक है। इस बात को भी ध्यान लो, ऐसा नहीं है कि भाई एक साथ पाँचों भर्तियों की लिस्ट आ गई, वो लोग वेरिफिकेशन कैसे कराएँगे, ठीक है। बहुत सारा बखेड़ा होने वाला है। तो जिस तरीके से डेट हो रही है उस आधार पर ये चीज़ें होंगी। तीसरे नंबर पे एएनएम है तो अब तीसरे नंबर पे एएनएम की लिस्ट आएगी। इसी तरीके से सारी चीज़ें होंगी, जिस तरीके से भर्ती निकली उसी तरीके से वेरिफिकेशन, उसी तरीके से लिस्ट, उसी तरीके से ज्वाइनिंग वगैरह सारी चीज़ें होंगी। तो समय बहुत कीमती है। अगर इसी सरकार के द्वारा लेना चाहते हो पोस्टिंग तो भाई देखो संजीदा होना पड़ेगा, तुम्हें भी सोचना पड़ेगा, ठीक है। तो ये जानकारी है साथियों, फिलहाल इस वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।